टाइगर स्रोफ की मूवी गनपत रिलीज हो गई है। गनपत को विकास बहल ने डारेक्ट किया है। फिल्म को एक्षन और फ्यूचर फिल्म के तोरबर पर्मोट किया गया था। कुल मिला कर ऐसा मसाला चुना गया जो बोलिवूड में अभी तक ज्यादा देखने को नहीं म बात करते हैं। तो सबसे पहले आपको बता दू कि टाइगर स्रोफ की गनपत मूवी की कहानी कैसी है। देखे गनपत की कहानी एक ऐसी दुनिया की है जो दबाह हो चुकी है। जिसमें जिंदगी दो हिस्सों में बढ़ चुकी है। एक हिसा रहिस का है और दूसरा हर कृती सैनन और टाइगर स्रोफ जुड़े हैं। ये एक ऐसी कोमन कहानी है जो OTT पर मुझूद हर दूसरी फिल्म या वैब सीरीज में नजर आए जाती है। फिर इस तरह की कहानी को जिस तरह का ट्रीटमेंट मिलना चाहिए वह मिसिंग है। कुल मिलाकर फ्यूचर की बात तो वो रही है लेकिन पॉलिवोड यहां भी अतीत में ही जीता हुआ नजर आ रहा है। गनबत के नाम पर एक औरोसत कहानी को प्रोसा गया। गनबत का सबसे बड़ा ड्रोबैक उसकी एक्टिंग है। टाइगर सुरूफ एक्टिंग कर नहीं बाते और हर वक्त एक्शन मो पर एक्टिंग के मामले में अवरेज है और एक्टिंग में काफी महनत करती नजर आती हैं लेकिन इंप्रेसिव तो वो भी नहीं है। अमिता बच्चन ठीक ठाक है लेकिन उनका रोल स्रिफ 15 मिंट का है। गनबत का डिरेक्शन विकास बहल ने किया है। विकास इसे पहले क्वीन और सूपर थर्टी जैसी फिल्में कर चुके हैं और वैस च्यांदर जैसी सूपर फ्लोप भी दे चुके हैं। फिल्म की कहानी में ना तो गहराई है और ना ही कुछ ऐसा जो पहले ना देखा गया हो। फिल्म ने कमजोर स्क्रीन और डिरेक्शन ने पूरी महनत पर पानी फिर दिया। इस तरह की फिल्में मचबूत कहानी के साथ बनाए जाती हैं और फिल्म का विएफेक्स भी कमजोर है। अगर आप टाइगर स्रोफ के एक्षन के फैन हैं तो इस फिल्म को एक बार जरूर देख सकते हैं। बाकि इस फिल्म को देखने की दुसरी कोई व मुवी कैसी लगी। ऐसी ही मचेदार वीडियो के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक जरूर करें।